स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे channel S to T में। आज के शो Rocket Monday में हम बात करेंगे rocket fuel manufacturing के बारे में। तो आइए जानते हैं। और ये एक ओवरव्यू, क्योंकि ये टॉपिक बहुत बड़ा है तो मैं इसे एक छोटे चंक में बांट के बताऊंगा आपको। तो आपको सबसे पहला ये समझना होगा, काफ़ी लोगों का मुझे कमेंट आ जाता है कि सर रॉकेट Space में कैसे काम करता है, या रॉकेट हकीकत नहीं है क्योंकि वो अंतरिक्ष में कैसे काम करता है जब ऑक्सीजन नहीं है। रॉकेट का सबसे बड़ा अंतर जेट इंजन के कंपेयर में वो ये है कि रॉकेट का हमेशा अपना ऑक्सीजन होता है। वो कैसे सप्लाई कर रहा है वो बात अलग है। अगर आप जैसे पटाखा देखते हैं, जैसे आपका रॉकेट दिवाली में जो आप इस्तेमाल करते हैं वो पानी के अंदर भी जलेगा क्योंकि उसको ऑक्सीजन इंटरनली है। अगर नहीं जल पा रहा तो या तो ठंडा हो गया या तो भीग गया है। मतलब आप चाहें तो ऐसा कर सकते हैं, लेकिन मैं मना करूंगा क्योंकि पानी का प्रेशर से कई बार होता है वो फट जाता है। लेकिन इसीलिए आपका मिसाइल, टॉर्पीडो ये सब पानी के अंदर भी काम कर पाता है। और रॉकेट के साथ भी वही है कि उसको ऑक्सीजन अपना है इंटरनल, यानी वो जो केमिकल एनर्जी उसके फ्यूल में है वो आराम से निकाल सकता है। उसको कोई लेना देना नहीं है कि हवा चल रहा है कि नहीं, हवा में मॉइस्चर है कि नहीं, ये सब चीज़ जो आपका जेट इंजन को देखना होता है, रॉकेट को ये किया जा सकता है। और इससे एक बहुत बड़ा फ़ायदा होता है क्योंकि अगर आप सोचिए कितना बड़ा भी आप जेट इंजन बना लें, जेट इंजन हवा खींचेगा, ठीक है, तो हवा में सिर्फ ऑक्सीजन थोड़ी आ रहा है, उसको बीस परसेंट ऑक्सीजन मिल रहा है और अस्सी परसेंट नाइट्रोजन मिल रहा है। और आप कितना भी करो वो नाइट्रोजन जाएगा तो आपके कंबस्शन सिस्टम में वो एनर्जी एब्जॉर्ब कर लेता है, तो वो सही नहीं है। मतलब इसीलिए आपका वो फ्यूल कितना भी पावरफुल हो, आप उससे एनर्जी निकाल नहीं पाएंगे क्योंकि आपके पास उतनी ऑक्सीजन नहीं, उतनी स्पीड में नहीं आ रही ऑक्सीजन। और अगर आपको हाई पावर चाहिए तो आपको लिक्विड ऑक्सीजन ही लेना है। कितनों दाएं बाएं मार लीजिए, कोई भी सॉलिड बूस्टर उतना पावरफुल नहीं होता है जितना एक लिक्विड ऑक्सीजन वाला सिस्टम हो। इसीलिए Saturn V में लिक्विड ऑक्सीजन इस्तेमाल किया जाता था। लिक्विड ऑक्सीजन मतलब फाल्कन नाइन में भी इस्तेमाल किया जाता है। मतलब लिक्विड ऑक्सीजन बम बम चीज़, और पूरा स्टार्टिंग यहीं से होता है। आप लिक्विड ऑक्सीजन की जगह पर कुछ और इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि नाइट्रस ऑक्साइड कम पावर के रॉकेट में कभी कभी इस्तेमाल किया जाता है, कभी कभी इसे हाइब्रिड रॉकेट्स में इस्तेमाल किया, लेकिन उस सब में उतना पावर नहीं होता। तो जनरली शांति से ढंग का रॉकेट बनाना है, लिक्विड ऑक्सीजन डालो, काम खत्म। सिविलियन एयरक्राफ्ट की बात करो, मिलिट्री में सॉलिड बूस्टर इस्तेमाल किया जाता है। तो अब बात करता है कि लिक्विड ऑक्सीजन हम लोग लाते कहाँ से, क्योंकि आप समझ रहे हैं रॉकेट है, कोई गाड़ी थोड़ी है जो दस बीस लीटर लगता है, सौ लीटर लग सकते हैं, हज़ार लीटर लग सकते हैं, दस हज़ार लीटर से भी ज़्यादा लग सकता है। तो उतना ज़्यादा ज़्यादा कहाँ से आता है? तो वो आता है हवा से, जिस प्रोसेस का नाम है एयर Distillation. यानी हवा जो हमें है उसमें ऑक्सीजन है बीस परसेंट, मैंने बताया। तो और ये जो ऑक्सीजन है ये अनबाउंडेड ऑक्सीजन है, यानी कि ये सिर्फ ऑक्सीजन है, ये किसी से साथ मिक्स नहीं है। जैसे आप कह सकते हो पानी में भी ऑक्सीजन है लेकिन वो बाउंडेड है, हाइड्रोजन हाइड्रोजन के साथ बाउंडेड है। यहाँ पे वैसा नहीं है, सिर्फ ओ टू है। तो हवा से निकालते हैं। तो हम लोग करते क्या कि हवा लेते हैं, मतलब आपने फैन से हवा खींचा, फिर हवा को फिल्टर किया, फिर वो फिल्टर्ड हवा को कंप्रेस किया, कंप्रेस करने के बाद उसको लिक्विफाई किया, यानी उसको जितना ठंडा कर सकते हैं किया जाता है। कोशिश की जाती है कि almost minus one ninety degree Celsius तक ठंडा किया जाए।
तो अब हवा पानी में बदल गया है। अब ये पानी में जैसे आप गर्म होने लगेगा धीरे धीरे वो अलग अलग टेम्परेचर पे बॉईल करेगा। तो सबसे पहले बॉईल हो जाता है नाइट्रोजन। तो नाइट्रोजन का बहुत इस्तेमाल है हमारे इंडस्ट्री में, नाइट्रोजन का बम बम इस्तेमाल किया जाता है। आप जैसे लेस खाते हैं, लेस को जो आप हवा देखते हो हवा थोड़ी है, वो तो नाइट्रोजन है, क्योंकि अगर ऑक्सीजन रहेगा तो वो आपका पोटैटो खराब होने लगेगा। बहुत सारी चीज़ में नाइट्रोजन पैकिंग में इस्तेमाल किया जाता है। नाइट्रोजन का बहुत सारा और इस्तेमाल है, जैसे कि टायर के इंजन में डाला जाता है, एरोप्लेन के टायर्स में डाले जाते हैं, और इतना लंबा लंबा इंडस्ट्रियल प्रोसेस है कि और फर्टिलाइजर बनता है। तो समझ लीजिए नाइट्रोजन का बम बम डिमांड है। तो आपने हवा को लिक्विफाई कर ही लिया है, नाइट्रोजन अस्सी परसेंट है तो सबसे ज़्यादा तो आपको वही मिलेगा, तो क्यों ना उसका प्रॉफिट निकाला जाए। तो ठीक है, नाइट्रोजन मतलब इसीलिए एयर Distillation प्लांट से खरीदा जाता है, क्योंकि प्लांट बनाया जाएगा ये तीनों निकालने के लिए, तीनों बेचेगा, तो पर लीटर कॉस्ट जो है कम हो जाता है। तो ठीक है, नाइट्रोजन आ गया सबसे पहला। फिर उसके बाद उस ये क्या बोलते हैं, जैसे आपका नाइट्रोजन बॉयल ऑफ हो गया, अब नाइट्रोजन खत्म हो गया, लिक्विड हवा है, अब नाइट्रोजन खत्म हो चुका, अब बचा क्या है, अब आपके पास ऑक्सीजन बचा है, ये अब बॉयल ऑफ होगा। और इसके बाद आर्गन भी इसी टेम्परेचर पे आता है। प्रॉब्लम यह है कि आर्गन और ऑक्सीजन लगभग एक ही जैसा टेम्परेचर पे बॉयल करता है, तो उसको दोबारा अलग करना पड़ता है, थोड़ा फजीयत है, लेकिन ऐसे ही करके ऑक्सीजन निकाला जाता है। और चूंकि वो एक सेंट्रलाइज फैसिलिटी से किया जाता है, और ये आर्गन, नाइट्रोजन और लिक्विड ऑक्सीजन, ये तीनों का डिमांड पूरा डिमांड होता है। मतलब जो भी कंपनी ये करती है वो प्रॉफिट में चलती है, क्योंकि ये एक्चुअली काफ़ी इसका डिमांड है। तो इसी कारण से पर लीटर आपको लिक्विड ऑक्सीजन उतना महंगा नहीं पड़ता है। तो फिर ठीक है, बात करते हैं लिक्विड ऑक्सीजन है तो उसे डिस्ट्रीब्यूट कैसे करेंगे। उसे इस तरह का technology से डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, यानी कि वैक्यूम फ्लास्क technology का इस्तेमाल किया जाएगा कि मतलब आपको बाहर से जो दिख रहा है वो आउटर केसिंग है, अंदर एक और केसिंग होगी, उसके अंदर एक आ, मतलब वैक्यूम सील केसिंग रहती है और उसमें लिक्विड हालत में रखा जाता है। और एक जनरली छोटा कंप्रेसर कंटिन्यूसली उसको चलाया रहता है, क्योंकि कुछ ना कुछ करके गर्मी अंदर पहुंच ही जाती है और वो बॉयल होने लगता है। तो एक छोटा कंप्रेसर बस उसको मेंटेन करने के लिए चलता रहता है हमेशा। कई बार जो ट्रेलर आप देखते हो उसमें कुछ ज़रूरत से ज़्यादा जनरेटर वनरेटर लगा हुआ है, उसमें उनका काम यही होता है, खास करके लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल करने के लिए, कि मान लीजिए आपका फैक्ट्री चेन्नई में है और आपको बैंगलोर में इसका ऑक्सीजन की ज़रूरत है, तो उसमें जनरेटर लगा दिया जाएगा कि वो उसको बॉयल ऑफ ना होने दे। तो ऐसे करके क्रायोजेनिक फॉर्म में लिक्विड ऑक्सीजन को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। अगर आप कम ऑक्सीजन खरीदते हैं, जैसे हॉस्पिटल को ज़्यादा नहीं चाहिए होता है, तो उनको कंप्रेस ऑक्सीजन भेजा जाता है। तो यही है, लेकिन मतलब रॉकेट की दुनिया में ये सीधे डिस्टिल हालत में भेजा जाएगा, डिस्टिल एज इन मतलब लिक्विड फॉर्म में, और वो ब्लू कलर का होता है। अब बात करते हैं हाइड्रोजन का। तो हाइड्रोजन हम लोग स्ट्रीम स्टीम रिफॉर्मिंग इस्तेमाल करते हैं नेचुरल गैस के साथ। तो इसका थोड़ा अजीब लगेगा, स्टीम वाटर, ऐसा क्या क्या हो क्या रहा है यहाँ पे। तो सी एच फोर यानी कि जो आपका नेचुरल गैस होता है या बायोगैस होता है, मतलब प्योर बात कर रहा हूँ, उसमें कंपोनेंट्स बहुत सारे मिक्स होते हैं। अगर आप उसको हटा दें तो आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा मीथेन यानी कि सी एच फोर। तो सी एच फोर को हाई टेम्परेचर वाटर के साथ, इसीलिए स्टीम बोला जाता है, रिएक्ट कराएंगे तो आपको सी ओ और थ्री एच टू मिलेगा। अब इसके बाद इसमें और आप अगर हाइड्रोजन ये मतलब वाटर वेपर डाल पाते हैं तो एक सेकेंड स्टेप प्रोसेस होगा जिसमें सी ओ यानी कार्बन मोनोऑक्साइड रिएक्ट कर जाएगा वाटर के साथ और उससे C O two plus H two मिल जाएगा आपको। तो ऐसे करके हाइड्रोजन निकलता है। तो आप कहीं पे भी सोचेंगे कि लिक्विड हाइड्रोजन इस रॉकेट के लिए इस्तेमाल करना है, या जैसे कि ब्रिटेन कोशिश कर रहा है कई सारे शहर को हाइड्रोजन पे चलाने का, तो ऐसे ही हाइड्रोजन निकाला जाता है। हाइड्रोजन को इलेक्ट्रोलाइसिस करके नहीं बनाया जाता क्योंकि वो बहुत महंगा है। हाँ, कुछ कुछ प्लांट प्ले किया जाता है जहाँ पे मीथेन नहीं है या कोई और ऑप्शन ना होने के चलते इलेक्ट्रोलाइसिस किया जाएगा, लेकिन जनरली अगर आपको चाहिए कि कई हज़ार लीटर चाहिए, तो जैसे कि NASA पीता है इसको, तो वैसे हालत में आपको शांति से मीथेन से ही निकालना पड़ेगा, वही सबसे प्रैक्टिकल है। हाइड्रोजन का काफ़ी और इस्तेमाल भी होता है। तो हाइड्रोजन भी जैसे जहाँ पे जिस प्लांट में आपका नेचुरल गैस का प्रोसेसिंग किया जा रहा है वहाँ पे कई बार ये स्टीम रिफॉर्मिंग का एक यूनिट लगाया जाता है, ये अलग अलग से हाइड्रोजन निकालने लगता है और उस हाइड्रोजन को लिक्विफाई करके दोबारा बेचा जाता है। जो और उसका भी ऑलमोस्ट ये सारे जो बात कर रहे हैं ये लगभग इतने कम टेम्परेचर पे कि नॉर्मल मतलब बोतल वोटल में नहीं रख सकते, तो इसको भी वैसे ही वैक्यूम फ्लास्क सील करके रखना पड़ता है और इसमें भी वो चलना पड़ता है कि बॉयल ऑफ होता रहे। और ये ये मतलब समझिए कि बहुत ज़्यादा जगह खाता है, लिक्विड फॉर्म पे भी ये बहुत ज़्यादा जगह खाता है। अब बात करते हैं मीथेन का। अगर आप रैप्टर इंजन के बारे में सुन रहे होंगे, ब्लू ओरिजिन का जो इंजन आने वाला है उसके बारे में सुन रहे होंगे, हर जगह अब हर कोई मीथेन में जा रहा है। ऐसा क्यों? तो अगर आप ये समझिए, हम हाइड्रोकार्बन का बात करते हैं, सबसे ज़्यादा केमिकल एनर्जी होती है हाइड्रोकार्बन्स में। तो हाइड्रोकार्बन में आपका कार्बन जितना ज़्यादा बढ़ जाएगा आपका पर किलोग्राम बम बम पावर मिलेगा, ले, ले, ये मतलब पर लीटर आपका पावर बम बम हो जाएगा। लेकिन जैसे आप इधर आएंगे, हल्के आएंगे, आपका में हाइड्रोजन ज़्यादा होगा, पर किलोग्राम ज़्यादा होगा। इसीलिए एक किलोग्राम हाइड्रोजन बहुत पावरफुल होता है, लेकिन एक लीटर हाइड्रोजन कोई मतलब नहीं, क्योंकि डेंसिटी बहुत कम है। तो आपको कार्बन से डेंसिटी बढ़ानी पड़ती है। तो किरोसिन एक तरफ में हो गया और आपका हाइड्रोजन एक तरफ हो गया, तो हाइड्रोजन आपका बम बम माइलेज देगा लेकिन बहुत कम थ्रस्ट देगा। इसीलिए Space शटल को सॉलिड बूस्टर्स चाहिए, तभी वो लिफ्ट ऑफ कर पाता। तो ये हो गया हाइड्रोजन, माइलेज है लेकिन थ्रस्ट नहीं है। फिर आप चले जाते हैं किरोसिन में, खूब कार्बन है, हाइड्रोजन भी काफ़ी है, तो उसमें काफ़ी पावर है लेकिन माइलेज कम है। तो यही दो रेंज आपको मिल गया कि खूब कार्बन है तो पावर मिल रहा है लेकिन रेंज घट जा रहा है, और आपको खूब हाइड्रोजन मिल रहा है लेकिन उसमें पावर नहीं है। तो मीथेन जो है काफ़ी नज़दीक आ रहा है, क्योंकि आपको पता ही होगा मीथेन आप क्लास में पढ़े ही होंगे, सी एच फोर। तो सी एच फोर का क्या मतलब होता है, एक कार्बन एटम चार हाइड्रोजन को संभाल के रखा हुआ है, तो डेंसिटी काफ़ी अच्छी है। मतलब प्योर हाइड्रोजन जितना माइलेज नहीं देगा लेकिन उसके बहुत नज़दीक पहुंच जाएगा। वो मतलब इतना नज़दीक पहुंच जाता है कि यार अब फर्क नहीं पड़ रहा, मतलब वो अब होगा कि दो तीन लीटर के लिए आप ज़रूरत से ज़्यादा फजीयत करें। तो इसीलिए नेक्स्ट जनरेशन में जितने भी Rockets इस्तेमाल किए जाएंगे उसमें धीरे धीरे कोशिश की जा रही है कि मीथेन ही इस्तेमाल किया जाए।
और मीथेन का एक बहुत अच्छी बात है कि वो हम लोग ऑलरेडी इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि अगर आप दिल्ली में रहते हैं और आप C N G C N G C N G सुनते रहते हैं, उसमें है क्या, मीथेन ही तो है। और आप जिस तरह के टैंकर्स देखते होंगे, एल एन जी टैंकर्स जो होते हैं, जिससे मतलब पेट्रोल, आप सुनते हैं ना पेट्रोलियम गैस, ये सब ट्रांसपोर्ट किया जाता है, एल एन जी होता है। एल एन जी का क्या मतलब है? Liquefied natural gas. वो क्या है? मीथेन है। उसमें थोड़ा सा ईथेन मिक्स होता है, लेकिन जनरली वो मीथेन ही होता है। तो यही समझिए कि इसकी इंफ्रास्ट्रक्चर कि कैसे मीथेन बनेगा, कैसे ट्रांसपोर्ट होगा। पहले हम लोग को मीथेन बनाने का ज़रूरत नहीं पड़ता, जैसे हाइड्रोजन बनाते हैं तो इसलिए मीथेन सस्ता पड़ता है। दूसरा, मीथेन का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर पहले से ही है मार्केट में, पहले से ही इस्तेमाल किया जा रहा है। तो मतलब आपको अभी मीथेन खरीदने वाला चीज़ है कि ठीक है जाके खरीद लीजिए। जैसे आपको सी एन जी खरीदना है तो आप जाके खरीद सकते हैं, वैसे ही एल एन जी भी खरीदा जा सकता है। हाँ, आम आदमी के लिए नहीं है। आप जाके जैसे प्रोपेन भरवाते हैं अपने गैस सिलेंडर में, जैसे कि जिससे आप कुकिंग करते हैं, वो वाला नहीं है, वो थोड़ा हाई लेवल हो जाता है। वो होता है ब्यूटेन प्रोपेन, उसमें मतलब सी ज़्यादा है, इसमें सी से एक है, मतलब सी एच फोर। तो C H four normal public के लिए अवेलेबल नहीं है, लेकिन आराम से मिल सकता है। मतलब अगर आपको इसरो चाहता है कि भैया हमको चाहिए दस हज़ार लीटर, कोई टेंशन नहीं है, आराम से मतलब जो भी गैस प्रोसेसिंग प्लांट है इंडिया में वो बोल देंगे भैया आप बता दीजिए कब चाहिए, कहाँ चाहिए, हम दे देंगे। ये नॉर्मल, मतलब इसका ये एक फ़ायदा है इस मीथेन से। इसीलिए कई बार लोग सुने आपको बोलेंगे कि स्टारशिप का लॉन्च कॉस्ट बहुत कम आएगा क्योंकि उसका फ्यूल सस्ता है। वो फ्यूल सस्ता इसीलिए कि एल एन जी का पूरा पाइपलाइन पहले से है। एल एन जी को कैसे बनाया जाएगा, कैसे उसको स्टोर किया जाएगा, कैसे रिफाइन किया जाएगा, सारा चीज़ हो चुका है। और सिर्फ ईथेन रिमूवल करना पड़ता है। और ईथेन मतलब, और ईथेन ऐसा भी नहीं है कि अगर आपका ईथेन चला गया इंजन में तो इंजन स्वाहा हो जाएगा। ईथेन भी काफ़ी क्लीन बर्न करता है, लेकिन वो परफेक्ट नहीं होता जितना मीथेन होता है। तो इसलिए इसमें एल एन जी का अभी रॉकेट दुनिया में काफ़ी बोलबाला है क्योंकि सस्ता है, एक्चुअली ये सस्ता है और ऑलमोस्ट हाइड्रोजन जितना साफ है, मतलब ऑलमोस्ट साफ ही है, हाइड्रोजन जितना साफ है, और माइलेज भी हाइड्रोजन जितना है, लेकिन डेंसिटी ज़्यादा होती है, यानी आपका टंकी जो है वो बहुत बड़ा नहीं होगा और प्लस उसको इंसुलेशन भी बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए, तो हल्का हो जाए। तो ये ऑक्सीजन के जितना होता है तो टर्बो पंप का डिज़ाइन भी सेम हो जाता है। तो हम हर मामले में भविष्य के जितने भी Rockets बनाए जाएंगे घुमा फिरा के वो मीथेन पे ही पहुँच जाएंगे। अब बात करते हैं दादाजी प्रोपेलेंट का, यानी कि आर पी वन, यानी कि जिससे चांद का रॉकेट बनाया गया था, Saturn V बनाया गया था। तो ये नॉर्मल केरोसिन ही होता है। तो इसे स्टार्ट किया जाता है क्रूड ऑयल का जो आपका प्लांट होता है वहीं पे क्रूड ऑयल से केरोसिन निकाला जाता है। जैसे आपका फ्रैक्शनल Distillation होता है जिसमें आपको डीजल पेट्रोल निकलता है, वैसे इसमें केरोसिन भी निकलता है। लेकिन केरोसिन को बहुत प्योरीफाई करना पड़ता है। Rocket Fuel के लिए केरोसिन को प्योरीफाई करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे रॉकेट खास करके सैटर्न मतलब ये फाल्कन नाइन जो है वो फ्यूल रिच प्री बर्नर इस्तेमाल करता है, यानी कि बहुत ज़्यादा ईंधन डालेगा, थोड़ा सा ऑक्सीजन डालेगा, तो उसे आग तो पकड़ लेगा लेकिन वो पूरा टेम्परेचर नहीं रहेगा ताकि टरबाइन ना पिघले। लेकिन प्रॉब्लम है कि अगर उस दरमियान केरोसिन में थोड़ा सा भी इम्प्योरिटी रहा, वो गंक बना देगा जिसे सुट कहा जाता है, वो सुट टरबाइन की ले लेगा। तो टरबाइन को जिंदा रखने के लिए उनको बहुत प्योर केरोसिन चाहिए। तो ऐसा हमेशा ज़्यादा मतलब एकदम ये प्रॉब्लम सैटर्न फाइव में भी था और इसमें भी है, क्या बोलते हैं, फाल्कन नाइन में भी है, और बहुत सारे और रॉकेट है, रशियन Rockets में भी यही प्रॉब्लम था। तो किरोसिन का एक नया स्टैंडर्ड बनाया गया, जैसे किरोसिन का एक स्टैंडर्ड है जे पी वन, यानी कि जेट प्रोपेलेंट जो आपके प्लेन में लगाया जाता है, तो उसमें एकदम पानी हटा दिया जाता है, एक ड्रॉप भी पानी नहीं रहेगा, पानी हटा दिया जाएगा, सल्फर कम कर दिया जाएगा। जैसे हमारा आप सुनते हैं ना कि बी एस सिक्स फ्यूल आने वाला है, धीरे धीरे सारे पेट्रोल पंप्स में बी एस सिक्स फ्यूल ही मिलेगा, वैसे ही करके किरोसिन का भी एक स्टैंडर्ड है। तो नॉर्मल हो गया मिट्टी का तेल, एकदम कम से कम फिल्टरेशन के बाद फिर परत दर परत परत दर परत फिल्टर किया जाता है। तो जो सबसे हाईएस्ट प्योरिटी लेवल है वो है आर पी वन, ये Rockets में इस्तेमाल किया जाता है। तो अगर आपको लगता होगा कि जैसे मिट्टी का तेल है, मान लीजिए पचास रुपये लीटर है, तो जब तक वो आर पी वन का स्टैंडर्ड पे आएगा उसका दाम हो जाएगा दो सौ रुपये लीटर, क्योंकि उसको फिल्टर करने में बहुत खर्चा आता है। इसीलिए आर पी वन कोई मजाक खेलने का चीज़ नहीं है, बहुत महंगा पड़ता है। और आर पी वन चूंकि वो कितना भी आप प्योर कर लें, इम्प्योरिटी मतलब वो केमिकल का चेंज जो है, यानी कि उसके जो सी एच का बॉन्ड है वो बहुत सारे टाइप के होते हैं, तो कुछ कुछ टाइप जो है उसमें, ये मतलब chemistry के लेवल पर ये आप नहीं छेड़ सकते, ये सुट बनाएगा ही, और ये जो सुट बनाएगा वो मेटल पे चिपक जाता है, तो चिपक के वो बैंड बजा देता है। तो इस कारण से कितना भी अच्छा आप बना ले, इंजन आपका रीयूजेबल बहुत अच्छा नहीं होगा। इसीलिए जब Space शटल बनाया जा रहा था तो Space शटल के लिए ये किया गया था भैया शांति से लिक्विड हाइड्रोजन इस्तेमाल करो, नहीं तो इंजन बैंड बच जाएगा, और उनको रीयूज़ करना था। वो पहला रीयूजेबल रॉकेट इंजन था। तो जब इलॉन मस्क ये बनाया, केरोसिन पे बनाए, तो उनको साइड इफेक्ट भरना पड़ा। क्या साइड इफेक्ट हुआ कि इनका रॉकेट दस बार के अंदर स्वाहा हो ही जाएगा, कितना भी कर लें वो दस बार से ज़्यादा नहीं इस्तेमाल कर सकते। भले उनका जो चैसी आप देखते हैं वो बार बार रीयूज़ किया जाएगा, लेकिन वो इंजन ग्यारहवें बार में हटाना पड़ जाएगा। और प्लस इंजन बनाते हैं तो उसको टेस्ट किया जाता है फुल पावर पे, तो समझिए तीन टेस्ट, तीन उसका मतलब दस बार का अगर लाइफ है तो तीन लाइफ तो वो खत्म कर देते हैं टेस्ट करने से पहले। इसीलिए आप अभी भी सुन रहे होंगे कि अभी पाँचवें लॉन्च पे हैं कि पाँच बार रीयूज़ कर सके, पचास साठ बार नहीं कर सकते, केरोसिन ले लेगा। इसीलिए केरोसिन अब फेज आउट किया जा रहा है। पहला तो महंगा बहुत है, वहीं पे लोग छोड़ दे रहे हैं, अरे बहुत महंगा है, मीथेन करो ना, मतलब हाँ इंसुलेशन आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, टंकी करना, लेकिन वो सब है, वो पूरी इंडस्ट्री पहले से बनी हुई है। आप किसी से बोलिए हमको मीथेन का आ, मतलब ये एल एन जी का टंकी चाहिए, लोग पूछें किस साइज़ का चाहिए, कितना क्वालिटी का चाहिए, कितना लंबा टंकी टाइम, मतलब समझ रहे हैं पूरा आ, इसका एक मास मार्केट है। आर पी वन वैसा नहीं है, आर पी वन बहुत महंगा है, तो इसीलिए आर पी वन का अब चलन कम हो रहा है। तो ये था एक प्रेजेंटेशन rocket fuel के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको कुछ आइडिया हो गया, थोड़ा समझ में आ गया होगा, और ये समझ में आ गया इलेक्ट्रोलाइसिस से कभी Rocket Fuel नहीं बनाया जाता है। और उम्मीद करता हूँ इस कारण से आप लाइक करेंगे, दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं पसंद आया, नहीं अच्छा लगा, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाइए, उससे मुझे पता चले वो कितना नापसंद हुआ है। आपसे कहूँगा कॉमेंट लिखिए, क्योंकि मैं हर कॉमेंट के जवाब देने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप नहीं है तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।